दोस्तों क्या बच्चे क्या बूढ़े, ice cream खाना सबको पसंद है और I am sure कि आपको भी बहुत पसंद होगा। तो आज हम आए हैं भारती मिल्क फूड के mega factory के अंदर और आज हम यहाँ पे देखेंगे किस तरीके से butter scotch cone ice cream बनाई जाती है। पूरी वीडियो दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, एंड तक जरूर देखिएगा, मजा आएगा।
तो दोस्तों सबसे पहले ना राजस्थान से हरियाणा मिल्क को मंगवाया जाता है। लगभग हज़ार किलोमीटर का ट्रैवल करने के बाद ना दूध यहाँ पे पहुँचता है। उसको सबसे पहले लैब में टेस्ट किया जाता है और टेस्ट करने के बाद ना उनको इन स्टोरेज टैंक्स के अंदर रखा जाता है। इनकी जो कैपेसिटी है दोस्तों वो फिफ्टीन थाउजेंड लीटर है ईच टैंक्स की, और यहाँ पे पहले स्टोर किया जाता है, उसके बाद फिर फैक्ट्री के अंदर मैन्युफैक्चरिंग के लिए लेके जाया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों जो कुल्फी होती है ना, रबड़ी कुल्फी, उसके लिए देखिए यहाँ पे ना दूध को अच्छे से पकाया जा रहा है, काढ़ा जा रहा है और देखिए किस तरीके से ऑटोमेटिक मशीन के थ्रू ना ये हमारा जो कुल्फी है बेसिकली वो तैयार की जाएगी। सबसे पहले यहाँ पर रबड़ी तैयार की जाएगी और उसके बाद उसकी कुल्फी तैयार की जाती है। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे देखिए ये पीछे जो मशीन देख रहे हो ना आप, ये टैंक्स हैं। यहाँ पे क्या किया जाता है दोस्तों, ice cream जो हमारी होती है ना, कोन वाली ice cream होगी या चोकोबार होगी, उसके लिए जो मिल्क वगैरह होता है सारा कुछ यहाँ पे तैयार किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर ना मिल्क डाला जाता है, बटर डाला जाता है, शुगर डाला जाता है, ग्लूकोज डाला जाता है और इनके जो खुद के जो सीक्रेट स्पाइसेस होते हैं ना, जैसे कि फ्लेवर्स हो गए, वो डाले जाते हैं। और उसके बाद ना इसमें ओवरनाइट इसको छोड़ के चर्न किया जाता है ताकि जो हमारे जो ice cream है उसके क्रिस्टल्स बन जाए, बिल्कुल स्मूथ वाले क्रिस्टल्स, ताकि जब वो ice cream बनाते हैं ना उसकी जब एंड में जब पैक होता है तो जब खाते हैं उसको तो बड़ा मजा आता है। तो ओवरनाइट इसको यहाँ पर रख के ना चर्न किया जाता है और उसके बाद इन पाइप्स के थ्रू, आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरा पाइप का सेटअप है, इन पाइप्स के थ्रू ना नेक्स्ट सेक्शन में लेके जाते हैं जहां पे उनकी पैकिंग होती है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे कितनी वैरायटी की जो आइसक्रीम्स है ना वो बनती है, हर एक तरीके की आप देखते हो काफी वास्ट वैरायटी है इनके पास। मगर आज जो हम ice cream देखने वाले ना बनते हुए, वो हमारे पास आज बनने वाला है दोस्तों ये बटर स्कॉच, जो कि दस रुपए का कोन होता है ना वो बन रहा है, तो वो मैं दिखाता हूँ। और वैसे तो इनके पास वैरायटी बहुत सारी है अलग अलग तरीके की, मगर आज देखते हैं बटर स्कॉच किस तरीके से बनता है ना। तो मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये पूरा सेटअप लगा हुआ, मैं एक एक करके आपको बताता हूँ कि पूरे सेटअप के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो दोस्तों सारी चीज़ें ना मिक्स करने के बाद आपस में, जैसे कि मैंने आपको बताया ना, इसकी एजिंग की जाती है, साथ ही साथ चर्निंग और एजिंग ट्वेल्व आवर्स तक चलती है। तो ये सारे के सारे जो टैंक्स है ना, इनके अंदर ना अलग अलग फ्लेवर्स की ice cream जो है वो रखी गई है। लास्ट ट्वेल्व आवर्स इनको रखा जाता है और इनकी चर्निंग की जाती है और इनके ना फ्लेवर्स जो हैं उनको मेंटेन करके रखा जाता है और साथ ही साथ इनकी एजिंग की जाती है ताकि जो हमारी ice cream है वो बढ़िया बने। तो फ्रेंड्स हमारी ice cream जो है फाइनली इस स्टेप पे आ गई है जहाँ पे ना इनको एजिंग करने के बाद यहाँ लाया जाता है और यहाँ से ना ट्वेल्व आवर्स की जर्नी करने के बाद यहाँ से देखिए ये पाइप के थ्रू ना ये कोन में फिल होने के लिए जाती है। तो ये मशीन है जो कि ना इनको पंप करती है कोन मशीन के पास। ये देखिए यहाँ से ना ये जो पाइप है बिल्कुल ठंडी है, चिल्ड एकदम, क्योंकि इसके अंदर ना ice cream जा रही है हमारी। और यहाँ से देखिए यहाँ से जाते जाते ना ये कोन मशीन है जहाँ पे कि ये फिल हो रही है कोन के अंदर। और दोस्तों जो मैं कोन आज बना के दिखाने वाला हूँ ना, जो हमारे फिलिंग होगी, उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये इनकी कोन की पैकिंग है। देखिए किड स्ट्रीट के नाम से है और इसके अंदर ना ऑलरेडी ये कोन जो है वो बना बनाया आता है। इसको ये फिल करते हैं ice cream इसके अंदर, है ना। तो पूरा प्रोसेस देखते हैं, समझते हैं किस तरह से इसको फिल किया जाता है। ये है हमारा कोन, देख सकते हो दोस्तों हमारे कोन लगने शुरू हो गए हैं। देखिए सबसे पहले ना इनको ना इस जो हमारी जो ये स्टेंसिल्स है इसके अंदर डाला जा रहा है, खांचे हैं उसके अंदर डाला जा रहा है और ये सर्कुलर मोशन में घूम रहा है। उसके बाद दोस्तों ये पहुंचता है लेवलिंग पे, जो कि हमारे कोन्स हैं उनको लेवल किया जाता है ताकि कोई भी कोन ऊपर नीचे ना हो, एकदम प्रॉपर सेटिंग पे हो। फिर नेक्स्ट स्टेप आता है दोस्तों, इसके अंदर ना चॉकलेट स्प्रे की जाती है। हमारे कोन के अंदर जो चॉकलेट है वो स्प्रे की जाती है ताकि जब हम इसके अंदर ice cream फिल करें तो जो कोन है वो सॉगी ना हो। फिर नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों इसके अंदर ना देखिए हमारी ice cream फिल की जा रही है। जैसे कि आज बटर स्कॉच ice cream बन रही है तो वो इसके अंदर फिल की जा रही है। और उसके बाद फिर ये आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट स्टेप में आता है दोस्तों, जहां पे ना इसके ऊपर कवर लगाया जाता है। कवर लगाने के बाद फिर नेक्स्ट स्टेप में इसको बंद कर दिया जाता है, यानी कि प्रेस करके उसको कंप्लीट कर दिया जाता है। तो कुछ इस तरीके से इसको कंप्लीट कर दिया गया है। और फिर लास्ट स्टेप पे ना ये जो कोन है वो बाहर आ जाती है ऑटोमेटिकली। जैसे हमारा प्रोसेस पूरा हो जाता है ये सर्कुलर, ये कोन जो है ऑटोमेटिकली बाहर आती है और इसको आगे ले जाते हैं पैकेजिंग के लिए। सो फ्रेंड्स, इस वक्त लग रही है मुझे बहुत ही ज़्यादा ठंड, क्योंकि मैं आ गया हूँ इनके कोल्ड स्टोरेज के अंदर। और देख सकते हो दोस्तों अंदर ही अंदर ना बहुत ज़्यादा ठंड है, यहाँ पे पूरी धुंध है ना वो जमी हुई है। और सारी की सारी जो ice cream यहाँ पे मैन्युफैक्चर होती है ना, जितना भी प्रोडक्शन होता है इनका, वो सारा का सारा यहाँ ला के रखते हैं कोल्ड स्टोरेज के अंदर और यहाँ से जाता है दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। जैसे मैंने आपको बनते हुए दिखाया ना, उस साथ ही साथ यहाँ पे लाके यहाँ पे कैरेट्स में रख दिया जाता है। आप देख सकते हैं कितना मटेरियल यहाँ पे रखा हुआ है। बड़ा ही मजेदार भाई, बड़ा मजा आया आज का ये प्रोसेस देख के। और अब फटाफट से बाहर निकलते हैं वरना बीमार पड़ जाएंगे, है ना। आजो तो लो जी दोस्तों, फ्रेश फ्रेश ice cream ना आज आपको खा के दिखाता हूँ। देखिए Street food पे तो हमने फ्रेश काम जो खाना है वो बहुत बार खाया है, मगर आज मैं आपको ना ice cream जो कि हमारी बटर स्कॉच ice cream है वो खा के दिखाता हूँ किस तरीके का टेस्ट है। बनते हुए तो हमने देख लिया, काफ़ी अच्छा था, है ना, पूरा प्रोसेस जो था। और अब आपको दिखाता हूँ किस तरीके से इसका टेस्ट है। तो कुछ इस तरीके से ये कोन है, इसको खोल लेते हैं हम, है ना। ओ हो हो हो, अंदर से निकल रही है दोस्तों, ये देखो बटर स्कॉच ice cream, बहुत बढ़िया। और ये आ गया इसका ऊपर का कैप। तो ये बच्चों के लिए दोस्तों ये कोन बनाया जाता है जिसका नाम भी किड्स स्ट्रीट है। और इसको फ्लेवर चेक करता है ice cream का कैसा है। हम्म, बहुत ही सॉफ्ट है बिल्कुल। इसके जो क्रिस्टल है ना दोस्तों बहुत स्मूथ है, बहुत बढ़िया। अच्छी तरीके से ना इसको खोल लेते हैं एक बार, रुको, ये देखो खोल लिया मैंने। और अब बाइट लेता हूँ, पूरा पूरा ले लूँ क्या है? हम्म, बहुत बढ़िया, फ्लेवर बहुत मज़ेदार है, स्वीट है और सबसे खास बात ठंडा ठंडा है भाई, मज़ा आ गया खा के, बहुत बढ़िया।
सो फ्रेंड्स, अभी हमारे साथ है भारती फूड्स के managing director mister Himanshu sir. बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
Thank you.
आ, sir बताइए, जो आपका ये एस्टेब्लिशमेंट है इस फैक्ट्री का, वो कब हुआ और कौन कौन से प्रोडक्ट्स जो हैं आप वो बनाते हैं?
मैं थर्ड जनरेशन हूँ इस बिजनेस में।
Alright,
We are in this business since nineteen fifty.
तो नाइनटीन फिफ्टी में मेरे दादाजी ने इस प्लांट का, मतलब प्लांट कहें या भारती ब्रांड नेम का जो स्टार्ट किया था वो मेरे दादाजी ने किया था।
हम्म हम्म okay
एक छोटी सी करनाल सिटी के एकदम सेंटर में छोटी सी एक शॉप थी हमारी फोर बाय फोर की, उस शॉप से हमने स्टार्ट किया था।
okay.
और हम इनिशियली सिर्फ इसमें थे कि बटर और पनीर, ये दो तीन प्रोडक्ट्स हम देते थे, बटर, paneer और कर्ड।
alright hmm
फिर वहाँ से मेरे फादर बीच में इन्वॉल्व हुए, मेरे जॉइंट फैमिली है, फादर, फिर उसके बाद चाचा जी, सब लोग धीरे धीरे करके वो स्टडी कंप्लीट करके सब लोग बिज़नेस के अंदर आते गए।
hmm
नाइनटीन नाइंटी में हमने एक प्लांट इस्टेब्लिश किया था और वहाँ से फिर हम इनिशियली आए फ्लेवर्ड मिल्क की पैकिंग में। फिर फ्लेवर्ड मिल्क के बाद हमने अपने पोर्टफोलियो को थोड़ा सा और वास्ट किया और वास्ट करने के बाद हमने आइसक्रीम्स को ऐड किया। आज के टाइम पे हमारे more than two hundred S K U हैं और which includes dairy products.
hmm
Dairy के अंदर हमारा पनीर पैकिंग में आते हैं और कर्ड हो गया, बटर हो गया, क्रीम हो गया और उसके बाद खोया हो गया।
okay
एक हम स्वीट्स के लाइन में भी एंटर किए। स्वीट्स में हम मिल्क केक बनाते हैं जो कि एक्सक्लूसिव सिर्फ एक हम स्वीट्स के अंदर बनाते हैं मिल्क केक।
okay अच्छा
फ्रोज़न में हम फ्रोज़न मटर करते हैं, स्वीट कॉर्न करते हैं, चाप करते हैं, मिक्स वेज, ऐसे ही तीन चार और प्रोडक्ट्स हैं हमारे फ्रोज़न में, फ्रोज़न पैकेज प्रोडक्ट्स में आ गए।
अच्छा, तो मतलब ये वाली आइटम्स भी सारी होती हैं वगैरह। ओके,
जे एंड के हो गया, राजस्थान हो गया, दिल्ली, चंडीगढ़, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल, उत्तराखंड, ये सारा रीजन हम कवर करते हैं।
कवर करते हैं।
इनसे रिलेटेड ना सारी डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, आप इनसे कांटेक्ट करना चाहते हैं इजीली कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन चेक करिए, सारी डिटेल्स वहाँ दी हुई हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ ही साथ हमें Facebook और इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए। तो चलिए इससे पहले कि ice cream पिघले मैं फिनिश करता हूँ और आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.